हवा प्रदूषण के साथ ही पानी की गुणात्मकता भी घट गई है और फिर यह पानी किसी के पीने लायक नहीं रहता है। दोस्तों, हमें यह पानी कहाँ से मिलता है? किन किन कारणों से हम पानी का इस्तेमाल करते हैं? इसकी सूची बनाइए। पृथ्वी के पृष्ठभाग पर इकहत्तर प्रतिशत पानी और 29 प्रतिशत जमीन है। बड़े पैमाने पर पानी होने के बावजूद भी समुद्र का पानी खारा होता है। कुछ पानी बर्फ के रूप में दिखाई पड़ता है। पानी के लिए जीवन नामक शब्द हम हमेशा सुनते हैं। फिर पानी ये जीवन क्यों है? जल प्रदूषण होता है यानी क्या? कौन से निसर्ग घटकों के कारण अथवा बाह्य घटकों के कारण पानी जहरीला बन जाता है? पानी जब गंदा बन जाता है तब उसमें जो प्राणवायु होता है उसका प्रमाण भी घट जाता है। इस कारण सजीवों को धोखा उत्पन्न होता है। इसे जल प्रदूषण कहा जाता है। यह प्रदूषण करने वाले प्रदूषक असेंद्रिय और सेंद्रिय होते हैं। सवाल, जीवाणु, विषाणु, परजीव सजीव, इनके कारण पानी पीने लायक नहीं रहता और सभी ओर रोगकारक परिस्थिति निर्माण होती है। यह जैविक प्रदूषक होते हैं। रेत, धूलिकण, मिट्टी के कण, ऐसे तैरने वाले पदार्थ, आर्सेनिक, कैडमियम, शीशा, पारा, इनके संयोग असेंद्रिय जल प्रदूषक है। खाद, कीटनाशक, गंदा पानी, कारखाने से बाहर जाने वाले उत्सर्जक, यह सेंद्रिय प्रदूषक है। पानी प्रदूषण के अनेक कारण हैं। कुछ नैसर्गिक तथा कुछ मानव निर्मित है। नैसर्गिक घटकों में जलपर्णी की बढ़ती मात्रा, सड़ने वाले पदार्थ, कछार की मिट्टी, भूमि क्षरण, सिवाल, कृमि आदि का समावेश होता है। इसका परिणाम यानी प्राणवायु कम होता है। पानी का नैसर्गिक गुणधर्म बदल जाता है। मूलतः ब्राजील की जलपर्णी जगभर में फैल गई है। जलपर्णी सुंदर वनस्पति होकर प्रथम पश्चिम बंगाल में आई और बड़े पैमाने पर बढ़ गई। इसी जलपर्णी को बंगाल की दहशत, ब्लू डेविल अथवा अपायकारक वनस्पति तथा धोखादायक वनस्पति करके पहचाना जाता है। इसका असर जल सिंचन, जल विद्युत निर्मिति, जल वाहतुक इस पर होता है। लेकिन मछली का उत्पादन जलीय फसलों पर होके बड़े पैमाने पर मच्छरों की निर्मित होती है।
भारत में यमुना, गंगा, साबरमती, ओशिवरा, दामोदर ये नदियाँ ज़्यादातर प्रदूषित है। सीताराम इंडोनेशिया, येलो चीन, सरनो यूरोपियन कॉन्टिनेंट, बुरी गंगा बांग्लादेश, मरलियो फिलीपाइंस, मिसिसिपी उत्तर अमेरिका, यांगसे चीन, यह जगत में प्रदूषित नदियाँ हैं। जल प्रदूषण के लिए मानव निर्मित कारण भी जिम्मेदार हैं। बढ़ती जनवस्ती के कारण निवासी क्षेत्र का गंदा पानी, शहर का गंदा पानी, विष्ठा नदी के बहते पानी में तथा जलाशय में छोड़ी जाती है। बड़े बड़े शहरों में कारखानों का प्रमाण ज़्यादा रहता है। इन सभी प्रकार के कारखानों से बाहर पड़ने वाला दूषित पानी नदी में छोड़ा जाता है। गंगा भारत की सबसे बड़ी नदी है, लेकिन मानवीय स्वास्थ्य के लिए और पर्यावरण के लिए बड़ी धोखादायक है। मानवीय मलमूत्र और कारखानों से बाहर पड़ने वाला दूषित पानी इस कारण बहुत बड़े प्रमाण में प्रदूषित हुई जगत में छठे क्रमांक की प्रदूषित नदी गंगा सौ शहरों में बहती है। इन शहरों की जनसंख्या एक लाख से ज़्यादा और 48 शहरों की जनसंख्या पचास हज़ार से एक लाख तक है। कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी, पटना में टेनरीज, रासायनिक कारखाने, सूती कपड़ों की मिलें, कसाई खाने, अस्पताल का कचरा, दूषित पानी नदी में छोड़ा जाता है। इसका असर यानी गंगा नदी सबसे ज़्यादा प्रदूषित नदी घोषित है। इसके साथ कभी कभी नदी समंदर में यातायात करते समय जहाज़ से तेल गिरता है। तेल के पानी में गिरने के कारण कभी टैंकर साफ़ करते समय तेल की तरंगे सतह पर फैलती है। साथ ही खेत में रासायनिक खाद, फॉस्फेट युक्त और नाइट्रोजन युक्त खाद, एंडोन क्लोरीन, कार्बोनेट युक्त कीटनाशक फवारने से वे पानी के साथ बहकर प्रवाह में घुल जाते हैं। इन कारणों के अलावा नदी के पानी में मलमूत्र विसर्जन, कपड़े धोना, राख, अस्थि विसर्जन करना, औष्णिक विद्युत केंद्र से दूषित पानी छोड़ना आदि कारणों से भी पानी प्रदूषित होता है। इस प्रदूषण का मानव जीवन पर बड़ा असर होता है। प्रदूषित पानी पीने के कारण जुलाब, पीलिया, विषमज्वर, त्वचा रोग, पाचन में बिगाड़ तथा अपच के विकार होते हैं। साथ ही यकृत, मूत्रपिंड, दिमागी विकार, हड्डियों में विकृति, उच्च रक्तचाप आदि विकार भी होते हैं। गंगा नदी के प्रदूषण के कारण उत्तर प्रदेश के पूर्व भाग में बंगाल और बिहार में कर्क रोग का प्रमाण बढ़ गया है। 2004 में 10.3 लाख मृत्युओं में से 5 लाख मृत्यु दूषित पानी के कारण हुए हैं।
मानव जीवन के साथ प्रदूषण का असर वनस्पतियों और प्राणियों पर भी हुआ है। प्रदूषित पानी के कारण वनस्पतियों का विकास थम जाता है। अनेक प्रजातियाँ नष्ट हो जाती हैं। पानी में क्षार बढ़ते हैं। पानी में घुलने वाले प्राणवायु का प्रमाण कम हो जाता है। जल परिसंस्था की रचना बिगड़ जाती है। पानी में रहने वाले जलचर मर जाते हैं। समुद्र पंछियों का स्वास्थ्य बिगड़ जाता है। इन सभी परिणामों के साथ पानी के नैसर्गिक और भौतिक गुणधर्म भी बदल जाते हैं। पानी का रंग और उसका स्वाद बदल जाता है। पानी के लिए उपयुक्त जीव जंतु नष्ट हो जाते हैं। ज़मीन की उपजाऊ शक्ति कम हो जाती है। गंगा नदी के जल में कई प्रकार की मछलियाँ दिखाई देती हैं। भारत की 20 प्रतिशत मछलियों की जातियाँ गंगा नदी में पाई जाती है। लेकिन आज के वर्तमान में बढ़े हुए प्रदूषण के कारण मीठे पानी में मौजूद जैव विविधता को खतरा पैदा हो गया है। वर्तमान अध्ययन के अनुसार जानकारी मिली है कि 1950 में नदी की ऊपरी सतह में पहले कभी न मिलने वाली मछलियाँ जो सिर्फ़ मध्य और निचले स्तर में मिलती थी, वे अब मछलियाँ ऊपरी सतह में ठंडे पानी के प्रदेशों में प्रवेश करती दिखाई देती है। यह बदलाव बढ़ते हुए तापमान के कारण हो रहा है। इस तरह बढ़ती जनसंख्या कारखानदारी के कारण जल प्रदूषण बढ़ रहा है। पृथ्वी के पृष्ठभाग पर इकहत्तर प्रतिशत पानी और 29 प्रतिशत ज़मीन है। इसे जल प्रदूषण कहा जाता है। यह प्रदूषण करने वाले प्रदूषक जैविक, असेंद्रिय और सेंद्रिय होते हैं। सवाल, जीवाणु, विषाणु, परजीव, सजीव, इनके कारण पानी पीने लायक नहीं रहता और सभी ओर रोगकारक परिस्थिति निर्माण होती है। यह जैविक प्रदूषक होते हैं। रेत, धूलिकण, मिट्टी के कण, ऐसे तैरने वाले पदार्थ, आर्सेनिक, कैडमियम, शीशा, पारा, इनके संयोग असेंद्रिय जल प्रदूषक है। खाद, कीटनाशक, गंदा पानी, कारखाने से बाहर जाने वाले उत्सर्जक, यह सेंद्रिय प्रदूषक है। पानी प्रदूषण के अनेक कारण हैं। कुछ नैसर्गिक तथा कुछ मानव निर्मित है।